प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सक मैं तो यहां बिल्कुल ठीक हूँ क्या आप जानते हैं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं हम सीखने वाले हैं मुसववते क्या आपको मालूम है कि मुसववते क्या होती हैं चले मैं बताती हूँ जैसे हम English में पढ़ते हैं न, vowels A, E, I, O, U इसी तरीके से उर्दू में भी vowels होती हैं तो उर्दू की vowels को कहते हैं मुसवते अब सीखते हैं कि मुसवते कौन-कौन सी होती हैं मुसवते होती हैं अलिफ, वाउ, छोटिये और बढ़िये अलिफ की अवाज निकलेगी आ, वाउ की अवाज होगी ओ, छोटिये की अवाज निकलेगी इ, और बढ़िये की अवाज निकलेगी ए अब हम उसको बे के साथ जोड़ के देखते हैं अगर हम बे के साथ वाउ को लगा दे तो वो बन जाएगा बो अब हम बे के साथ लगाएंगे अलिफ को, तो वो बन जाएगा बा अब हम बे के साथ लगाएंगे छोटिये, तो वो बन जाएगा बी और अब आखिर में एक और मुसवत करते हैं बे के साथ बढ़िये की तो वो बन जाएगा बे तो देखा आपने कि बे के साथ जब हमने ये मुसवते जोड़ी तो उसकी आवाजें कैसे बदली जैसे बे के साथ अलिफ को जोड़ा तो वो बा बना बे के साथ वाओ जोड़ा तो वो बना बो बे के साथ हमने बढ़ी ये लगा दिया तो वो बन गया बे और हमने जब छोटी ये लगाई थी बे के साथ तो बन गया था बी बच्चों इसी तरह अगर हम लाम के साथ अलिफ को जोड़ देंगे तो वो बन जाएगा ला और फिर हम लाम के साथ जोड़ देंगे वाउ को तो वो बन जाएगा लो और फिर हम लाम के साथ जोड़ देंगे छोटी ये को तो वो बन जाएगा ली और आखिर में हम लाम के साथ जोड़ देंगे बढ़िए को तो वो बन जाएगा ले ठीक है बच्चो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के बटन को भी जरूर प्रेस करें टाटा